हेलो आज के अखबारों में शिक्षक बहाली से जुड़ी हुई कोई काम की खबर अवेलेबल तो नहीं है, सभी बड़े अखबारों को मैंने चेक किया है। इस वीडियो के अंदर हम लोग तीन मुद्दों पर बात करेंगे। सबसे पहले जो प्रोटेस्ट चल रहा है, उसके बाद फिर बात करेंगे कल जो नोटिस जारी हुआ, आज के दिन में जो मीटिंग हो रही है, और तीसरा विधानसभा में जो कार्रवाई चल रही है। तो वन बाई वन चलते हैं सबकी तरफ। जो प्रोटेस्ट का सिलसिला है वो शुरुआत हो चुकी है, क्योंकि प्राइमरी में संख्या बल अधिक होती है कैंडिडेट्स की। तो लास्ट टाइम अगर आप लोगों को याद होगा, छठा फेज़ की बहाली को खुलवाने में भी इन प्राइमरी सेक्शन के ही कैंडिडेट्स का बहुत बड़ा रोल है, जो कि सीटेट बीटेट वाले कैंडिडेट हैं। और अब इनका प्रोटेस्ट सातवें फेज़ के लिए फिर से स्टार्ट हो गया है पटना में। अब क्या होता है इसका आखिरी नतीजा, ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जो सेकेंडरी वाले कैंडिडेट हैं, जो STET वाले कैंडिडेट हैं, उनको भी चाहिए कि इन लोगों को सपोर्ट करें, संख्या बल को बढ़ाएं। इवेंचुअली किसी भी प्रोटेस्ट के अंदर संख्या बल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा अपना मुद्दा जो कल नोटिस जारी हुआ था, जो कि आपके स्क्रीन पर भी दिख रहा है, इसके अंदर संजय कुमार की अध्यक्षता में मीटिंग है सभी जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारियों के साथ। और इसमें जो इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं, जो काम के मुद्दे हैं, एक तो शारीरिक शिक्षा अनुदेशक जो, जो बहाली है उसका आवंटन के बारे में, यहाँ पर पदों के आवंटन के बारे में डिस्कस होगा। ये पता नहीं कितनी बार आवंटन होना है, इसके बारे में पहले भी हो चुका था, पहले भी नोटिस जारी हो चुका था, पहले ही मैंने वीडियो बनाया है इसका, लेकिन ये भी एक मुद्दा है इस मीटिंग का। इसके अलावा जो कोर्ट केसेस पेंडिंग है उसके बारे में, जो बची हुई थर्ड इसकी जो काउंसलिंग है, प्राइमरी सेक्शन की जो काउंसलिंग जो फिर से मार्च में होनी है उसके बारे में, उसकी तैयारी को लेकर के, तो इस तरह के कई मुद्दे इस मीटिंग के अंदर डिस्कस होने हैं। अब लास्ट में बात करते हैं विधानसभा से, क्योंकि आप लोगों ने कल का वीडियो देखा होगा, कल आ, एम, कई एमएलए ने बिहार में शिक्षक बहाली और दूसरे कई तरह की बहालियों के बारे में सवाल उठाए हैं विधानसभा के अंदर। हालांकि अभी तक का ये अपडेट है कि कोई कॉन्क्रीट जवाब, कोई पुख्ता जवाब सरकार की तरफ से नहीं आया है। मुमकिन है कि रिटर्न में ही जवाब आए। एक जो जवाब घूम रहा है कई सारे ग्रुप्स में वो पुराना है, जो पिछली बार जब विधानसभा का सेशन लगा था उस वक्त का जवाब है। इस बार का जवाब जैसे ही आता है मैं आपको अपडेट करूंगा उस पर, लेकिन उससे आप बहुत ज़्यादा उम्मीद मत रखिए। इस तरह का मुद्दा अगर विपक्ष के विधायक उठा रहे हैं तो उससे ये है कि मीडिया की खबरें बनती हैं। हालांकि आज के अखबारों में भी ये सब अवेलेबल नहीं है, लेकिन एटलीस्ट ये मामले हाईलाइट होते हैं, सरकार के नोटिस में जाते हैं। लेकिन सरकार का क्या रवैया रहता है आमतौर पे वो आप लोगों को पहले से आइडिया हो चुका है। STET अढ़ाई साल से लोग देख रहे हैं इस चीज़ को। तो अभी के लिए यही सारी चीज़ें थी। बाकी अगर दिन भर कहीं से कुछ आता है, प्रोटेस्ट साइड से कोई खबर आती है या विधानसभा से कोई खबर आती है या जो मीटिंग चल रही है इसका कोई आउटकम निकल के आता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन अभी के लिए यही सारी चीज़ें थी। Thank you.